समर में एक लड़की का अपनी गल्फरेंड के साथ ब्रेकब हो जाता है वो एक न्यू लड़की से मिला जो सिर्फ इस ताउन में विजिट कर रही थी प्रालोम तब आता है जब एक लड़का उस लड़की का अपसेशन बन गया सारी चीजों ने वाइलन डूप ले लिया हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको 2017 की यू गॉट मी एक हॉलिवड थ्रिलर मुवी एक्सप्लेंट करने वाला हूँ अगर आपको एक्सप्लेंशन अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा तब बिना किसी दे रही है एक्सप्लेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन गैरेक्टर टाइलर को देखते है वो हैता है कि मेरी लाइफ पर्फेक्ट है उसका जॉब सी के पास है वो आप और वेटर का काम करता है तो उसकी टीफ वेगर आच्छी है उसकी लाइफ में उसकी ब्यूटिफूल सी गर्फरेंड एलिसन है उसे लगता था कि Allison के आने के पहले उसकी life black and white थी पर उसके आने के बाद सब कुछ color में बदल चुका है प्यार में अपने आप को better करने की कुशिश करता है Allison भी उसे अलग-अलग चीज़े try करने के लिए हमेशा support करती है इन दोनों की relationship perfect थी टाइलर के घर पर उसकी mother और sister है उसकी mother हमेशा काम करती है तो अपनी sister का उख हैल रखता है आजरा टाइलर अपने friends और Allison के साथ एक party में आता है टाइलर का friend कील उसे कहता है कि तुम बहुत ही लगी हो कि तुमें Allison जैसे लटकी मिली है उसे कभी भी जाने मत देना यहाँ इसी party में Allison का एक old friend उसे मिला जिसका नाम है Chase Chase जा कर उसे बात करता है कहता है कि sober होकर तुम तो बहुत ही अलग लगती हो इसका मतलब है पहले वो बहुत ही party किया करती थी अब इस six months हुए वो इस new town में आई थी Chase Allison के old town से था तो इस वज़े से उसे वहाँ से जानदा था Allison अपनी पुरानी life पीछे छोड़ कर आई थी तो उसे इसके बार में बात करना ज़रा uncomfortable लगता है वो Chase को पूरी तरीके से ignore कर देती है Taylor ने देखा और वो भी उसके पास आ गया उसे कहती है कि प्लीज मेरे लिए ड्रिंक ले करा ड्रिंक लेने के लिए जब Taylor जाता है वही पर Chase भी था Chase ने टेलर से कहा कि Allison को अगर तुम ब्रिवेसली जानते है तो बहुत ही wild थी Chase और Allison एक दुसरे को date करते थे इन सब बातों के वज़े से Taylor जड़ा अपसेट हो गया वो बात्रूम के पास आया और वहाँ उसे हॉली मिल दिये ये दुनों एक दुसरे से बात करने लग गये आज मेरा ब्रिक अप हुआ है Taylor कहता है मेरी भी अभी अभी इंसल्ट हुई Taylor कहती है तुम्हारी कौन इंसल्ट करेगा वो उसके साथ फ्लर्ट कर रही थी इसके बाद ये दुनों अलग-अलग अपनी पार्टी एंजॉय करते है Taylor पार्टी में बहुत ज़्यादा ड्रंक हो गया Allison उसके पास आई उस थी कि हुआ क्या Taylor कहता है कि तुम पहले उसको डेट करेई थी और six months होगे हम दोनों अब तक intimate भी नहीं हुए इस बात से वो बहुत ही upset था Allison उसे समझाने की कोशिश करती है पर Taylor समझता नहीं Allison को भी इस बात पर गुसा आ गया और ये दोनों break up कर लेते है Taylor फिर पार्टी से बाहर आया और वो वहाँ Holly से मिलता है उसने उससे कहा कि मेरा भी अभी अभी break up हो गया Holly गहती है क्यों ना हम कहीं और चलते है वो दोनों फिर कलब के डांस करते है Holly ने Taylor को ड्रॉस की एक गोली दी इसके बाद वो Holly के घर पर आया और ये दोनों इंटिमेट हो जाते है सुबा टाइलर ने इस सब जगा देखी ये बहुत बड़ा प्लेस था Holly से वो बुछता है कि हम दोनों हे कहा वो गहती है कि इसके ओनर ज़रा बहार गया है तो पूरे समर मैं इसका खयाल रग रही हूँ Holly अपने निकालियों फोटोस को देख रही थी वो बहुत अच्छे फोटोस निकालती है तो टाइलर इसे सप्राइस था ये दोनों फिर पूल के पास बेटे टाइलर को ये जगा बहुत पसंद थी Holly कहती है मैरे फादर को भी ये जगा बहुत पसंद आती वो अपनी पूरी लाइफ वो सिर्फ काम करते रहे इसके बाद ये दोनों फिर से इंटिमेंट हो जाते है ये दोनों एक दूसरे के बारे में जान रहे थे जैसे कि फैमिली उन दोनों को क्या अच्छा लगता है इनका आज का डे बहुत ही ब्यूटिफुल था अगले दिन टैलर यहां से निकल रहा था तो हाली से कहता है हम दोनों की बीच में जो है ये बहुत ही स्पेशल है घर पर आकर टैलर ने अपना फोन देखा तो ऐलिसन उसे फिर से बात करना चाहती थी अगले दिन उसके घर जाता है ऐलिसन उसे कहती है तुम्हारे आने से पहले मेरी अलग लाइफ थी मैं बहुत ही अजीब थी हमेशा ड्रंक रहती थी सारी चीज़े छोड़ कर मैं इस टाउन में मूँ हुई हूँ मुझे एक नॉर्मल लाइफ चाहिए हमारे बीश में जो भी है यह मुझे बहुत ही स्पेशल लगता है इसी वज़े से मैं ज़रा वेट कर रही थी टेलर भी यह बात समझ सकता है अलिसन ने टाइलर को I love you कहा और इन नोनों का फिर से patch up हो जाता है अब इसके बात समर vacation खतम होते है टाइलर जब स्कूल आता है तो उसी की किलास में उसे हॉली फिर से मिली उसे देखकर surprise था हॉली उसे कहती है मेरी मदर ने decide किया कि हम यही रहेंगे हॉली ने टाइलर और एलिसन को एक साथ देखा था तो उसे congratulate करती है टेलर उसे कहता है हमारे बीच में जो भी हुआ प्लीज ये बात किसी को भी बताना मत हॉली भी है समझ सकती है इसके बाद जब lunch break हुआ तो अलिसन और हॉली ये दोनों एक साथ या आये हॉली भी इनकी group का part बन चुकी थी आज रात party के लिए हॉली इन सब को invite करती है पर टाइलर ने मना कर दिया उसके लिए बहुत ही weird था वो टाइलर को test करकर school में इस जगाओ पर अकेले मिलने के लिए बुलाती है उसे kiss करने लग गई थी पर टाइलर कहता है कि हम दोनों ये सब नहीं कर सकते हमारे बीच में जो भी summer में हुआ वो सिर्फ एक mistake थी अलिसन और मेरा अगर break up नहीं होता तो मैं कभी भी नहीं करता हॉली इस बात पर बहुत ज़्यादा hurt होगी वो कहती है तुमने मुझे use किया तुम्हें इसके लिए बचताना पड़ेगा अगली दिन हॉली अलिसन और उनकी friend Lydia ये सब बात कर रहे थे Lydia Holly से कहती है कि मैंने तुम्हारा नाम चेक किया तुम्हारा कोई भी social media profile नहीं है Holly कहती कि मैंने सब कुछ delete कर दिया है जो भी मेरे friends है वो directly मुझे call कर सकते है Lydia को ये बात बहुत ही अजीब लगी इसके बाद ये hangout करने के लिए Tyler के gaffay पर आये यहाँ पर Holly अपने फोटो सबको दिखा रही थी इसमें एक फोटो Tyler का भी था पर उसका face इसमें नहीं है Tyler ये देखकर ज़रा डर जाता है सब मिलकर फिर बीज पर hangout करने के लिए Alison बुचती है वो फोटो में का लड़का कोन है Holly कहती है जब मैंने उसे first time देखा तो मुझे पता था हम दोनों में एक connection है उस राद जो भी हुआ था ये सारी जीज़े वो Alison को बताती है ये पताते वोग Tyler को जेलर्स फिल कराने के लिए उसके फ्रेंड गील को किस करने लगती है एलिसन और Holly अच्छी फ्रेंड्स बनने लग गई थी ये टेलर को अच्छा नहीं लगता आज राद भी एलिसन और Holly ये दोनों एक साथ हैंग आउट कर रही थे इन दोनों की conversation से Holly को पता चला कि Tyler और एलिसन अब तक intimate नहीं हुए एलिसन से कहती है कि तुमने सही किया है बहुत सारे लड़के उसके बाद ignore करने लग जाते है Holly पूरी तरीके से उन दोनों को दूर दूर रखने की ट्राय कर रही थी नेक सिन में टाइलर अपने फ्रेंड गिल को Holly के बारे में बता देता है वो कहता है कि वो मुझे जेलस फिल कराने के लिए तुमारे साथ है गिल कोई सही नहीं लगा गिल इस बात पर गुसा हो गया उसे लगता है कि Holly साचोंज में उसे लाइक करती है अगली दिन Holly डारेक्ले टाइलर की घर पर पहुँझ गई थी टाइलर उस पर गुसा हो जाता है कहता है कि तुम यहाँ कर क्या रही हो वो गहती कि मुझे तुमारी फैमिली से मिलना था टाइलर उसे मना करता है Holly ने का कि मैंने सब कुछ ऐलीसन को बता दिया है टाइलर बहुत ही डर गया उस पर गुसा हो जाता है फिर Holly कहती है मैं सिर्फ मजाग कर रही थी वो सिर्फ Taylor को Dissub कर रही थी आज टाइलर ने स्कूल में देखा कि Holly की मदर विजिट करने केलिए आई हुई थी वो जाकर उसे बाद करते है Holly के मदर से बाद करने के बाद उसे पता जला कि Holly ने अपने बारे में उसे जो भी बताया था ये सब को जूट है Holly की मदर Taylor से कहती है कि हम दोनों मिले थे ये बात उसे बताना मत वो एक्चुल में उसकी स्टेप मदर थी Holly और Taylor जिस घर में थे एक घर भी Holly का ही था कल राज जब Alison और Holly हैंग आउट कर रहे थे तो Alison को लगा ये Holly ज़रा अजीब है इसके बारे में वो Lydia से बात करती है Lydia ने खा मैंने भी उसे सर्च करने की बहुत कोशिश की पर वो कही भी नहीं मिली उसके साथ कुछ ना कुछ तो अजीब है इन दोनों की सारी बाते Holly सुन लेती है Lydia अब उसके लिए ट्रबल हो सकती थी ये जब कैंटिन में थे तो Holly ने इनके लिए मिल्शेक लाया ये मिल्शेक पीते बीते Lydia को एलर्जी आती है उसे होस्पिटल में एंडमिट कर दिया जाता है टालर Alison से मिला तो इस सब इंसेडेंट के बाद वो बहुत ही डर गई थी उसे गले लगा लेती है कहती है तुम मेरे साथ हो मैं बहुत लखी हूँ इसके बाद नेक सिन में हम Holly को उसके स्टेप मदर से बात करता देखते है वो अपनी स्टेप मदर पर गुसा थी क्योंकि उसे अब तक अपने फादर के सारे पैसे मिल नहीं पाते है स्टेप मदर ने कहा कि तुम्हे सारे पैसे मिलेंगे सिर्फ तुम्हे थेरपी के लिए जाना पड़ेगा Holly को mental problems थे उसे psychologist के बाद जाना अच्छा नहीं लगता वो कहती है वहाँ जाने से अच्छा तुम्हे अपने आपको मार डालोंगी उसकी स्टेप मदर भी उसे बहुत डरती है क्योंकि वो कभी भी कुछ भी कर सकती है आज कल Holly और Alison हमेशा एक साथ time spent करते थे तो इस वज़े से Tyler को बहुत ही अजीब लगता है एक दिन Tyler Alison के साथ days spent करना चाहता था पर Alison कहती है कि अभी अभी Holly को बता चला कि वो pregnant है उसे मेरी सहारे की जरूरत है Tyler इस बात से और भी ज़ादा worried हो जाता है Holly और Alison हैंग आउट करे थे Holly उसे बुछती है कि अगर तुमारा और Tyler का बेबी होता तो तुम क्या करती है वैसे भी तुम तो बहुत ही perfect couple हो तुमारा कभी भी break up नहीं होगा Next scene में Holly directly Tyler के घर पर भोज गई थी उसकी sister से बात करने लगती है Tyler इस देखता है उस पर बहुत ज़ादा गुस्सा हो जाता है उसका हाथ पकड़ को उसे जबर्दस से घर से बाहर निकाल लेता है कहता है तुम मेरी girlfriend नहीं हो Holly कहती कि तुम मुझे इस तरह के से treat नहीं कर सकते मैं तुमारी बच्चे की mother हूँ Taylor कहता है क्या तुम मेरी हालत देख सकती हो मैं इस बच्चे को support नहीं कर सकता गिर जाती है वह बहुत ही जादा घुसा हो गई थी वह रात में एलिसन के पास आई उसके और टैलर की बिच में जो भी हुआ था इस सारी चीजे सच सच बता देती है टैलर भी सब कुछ चीजों के बारे में में बहुत सोचता है वह डारेटल लीडिया के पास हॉस्पिटल में आया वह उसे भूचता है कि एक्च्वल में हुआ क्या था लीडा कहती है मैं हमेशा केंड़ने से मिल्चेक लेती हूँ पर सिर्फ एक बार हॉली मिल्चेक लेने के लिए गी और मेरा यह हाल हो गया उसे लगता है कि हॉली ने उसकी मिल्चेक में कुछ मिला दिया था टेलर ने लीडिया को भी सब कुछ सच बता दिया वो कहता है कि अब मैं ऐलिसन को सब कुछ बता दूंगा अगली दिन उसने ऐलिसन को मिलने के लिए ब वो कहती है कि अब तुम्हारा ब्रेक अब हो चुका है तो हम एक साथ रह सकते हैं कोई भी प्रॉब्लम नहीं है टेलर उसे कोई भी रिस्पोंस नहीं देता अगली दिन स्कुल में टेलर के पास पूलिस आए वो गहते है वेरोनिका ने तुम पर चार्जस लगाए ये वेरोनिका कोई ने इसके बारे में टेलर को कोई भी आईडा नहीं था टेलर उपर वेरोनिका को हर्ड करने के चार्जस थे ये ज़्यादा सीरियस नहीं थे तो रात में टेलर ने सर्च किया तो उसे पता चला, यह वहरोनिक का और कोई नहीं, तो हॉली है। हॉली के बारे में और भी इनफॉर्मेशन निकालता है। हॉली पहले जी स्कुल में थी, वहाँ वर भी एक स्टोरेंट को उसने असौल्ट किया था। वो पूरी तरीके से mentally disturb है। रात में Holly डारेकली ऐलीसन के घर पर पहुँच गए, उसे हाट करकर उसके हाथ पेर बान देती है, इसकी फोटोस ने टेलर को भेज दी, टेलर बहुत डर गया, अपने फ्रेंड को भी हेल्प के लिए कॉल लगाता है, जल्दी से ऐलीसन के घर पर पहुँच रहा था, ऐलीसन Holly से कहती है, तुमें यह सब कर क्यों रही हो, Holly कहती कि जिस तरीके से टालर ने मेरा यूस क्या था, उसी तरीके से उसे पाने के लिए मैं तुमारा यूस कर रही हो, तुम बहुत स्टूपीड हो, मेरी बेबी की स्टोरि, सारी चीजे तुमने मान ली थी, यानि कि Holly भी नहीं है, Hallie एलिसन को अपने घर पर ले कर आई थी, तो थोड़ी देर में उसकी स्टेप मदर वहाँ पहुच जाती है, स्टेप मदर ने जब एलिसन को देखा, तबी Hallie पीछे से आकर उसे भी मार देती है, थोड़ी देर में टेलर वहाँ पहुचा, वो भूचता है कि ए एलिसन गा खून पड़ा, हौली ने ऐलिसन को उपर लटका हुआ था, टेलर जल्दीसे ऐलिसन को उपर से निकाल लेता है, एलिसन भी होश्थी पर वो अभी जिंदा है, हौली ने पूरे घ़र को लॉक कर दिया था, ये दोनों यहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करते है तो डारेकली हॉली के स्टेप मदर की बोड़ी उनी मिली टेलर को बेडरूम के दर्वाजे के बारे में पता था वो वहाँ से बाहर निकला पर अब हॉली के पास गन है वो कहती है कि मैंने कभी रियलाइज नहीं किया ऐलीसन अगर मर जाती है तो हम दोनों एक साथ रह सकते हैं टेलर डर गया उससे समझाने की कोशिश करता है पर हॉली ऐलीसन को मारने वाली थी तब ही उसके कन के सामने आ जाता है उसके सोल्डर पर गोली लग जाती है अलिसन ने जल्दी से एक रॉड लिया और हॉली के पेट में उटाल देती है अब यहां टेलर का फ्रेंड भी भोच गया था और यह सब मिलकर उसे हॉस्पिटल में एडमिट करवा देते है थोड़ी दिन गुजर जाने के बाद टेलर अब ठीक हो चुका था अलिसन और टाइलर के लाइफ में यह सब होने के बाद इन्होंने रियलाइस किया एक दूसरे से कितना प्यार करते है एक साथ बहुत ही खुश थै अब मूवी की एंड में हम देखते है कि उस रात हॉली को प्यों हॉस्पिटल में एडमिट किया था एम्बूलन्स में एक ओफिसर ने उसे का कि मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा वरी मत करना हॉली उसे देखकर भी अफसेश्ट हो गई थी वो अब उसे लाइक करने लग गई है इसी इंटरस्टिंग क्लीफ हैंगर के साथ आज का वीडियो हम खतम करते है अगर आपको एक्स्प्रेशन अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमूई के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया